आप सभी लोगों का मेरी इस ऑनलाइन क्लास में स्वागत है मैं आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, तुरक्षित होंगे और अपने समय का बहतर उपियोग पढ़ाई में कर रहे हूंगे मैं देनु गुप्ता, लेक्चिरर, S.E.E.R.D. यूपी लखनव से आज मैं आप सभी लोगों को सैक्षिक प्रबंधन एवंग प्रसाशन जो की D.L.A. पूर्ट सेमेस्टर के सेकेंड सैधान्तिक प्रश्नपत्र है उसका एक टॉपिक है रास्टी इस्तर पर कारे करने वाली प्रमुक संस्थाएं उसके बारे में आज हम बात करेंगे आज मैं इस क्लास में आप सभी लोगों को रास्टी इस तरह पर कारे करने वाली दो प्रमुक संस्थाएं जिसमें पहला है NCRT और दूसरा निउपा के बारे में विस्तार पूर्वक बात करेंगे ये दोनों ही संस्थाएं किस शेत्र में काम करती हैं क्या काम करती हैं इनका उद्देश क्या है इन सभी बिंदूओं पर इन सभी पहलूओं पर आज हम विचार करेंगे इससे पहली की क्लास में मैंने आप सभी लोगों को वित्य प्रबंधन के बारे में बताया था कि वित्य प्रबंधन किसी भी संस्था के लिए किसी भी विद्याले के लिए किसी भी फर्म के लिए क्यों आवश्यक होता है वित्ती प्रबंधन जो है वित्ती निर्ने लेने वाली वह प्रक्रिया है वह क्रिया है जिसके द्वारा हम अपने वेक्तिगत उद्देशों और संस्थागत उद्देशों में एक समन्वे एक कॉडिनेशन स्थापिट करते हैं साथी वित्ती प्रबंधन जो है वेवसाइट प्रबंधन का वह छेत्र है जिसका संबन पूजी का यानि की फंड का बड़े ही विवेक्तिगत से प्रयोग करना और साथी पूजी का जो संसाधन है उसका बड़ी ही सतरकिता के साथ चेयन करना जिसे की बै करने वाली जो संस्ता है अपने निधारित लक्षों तक अपने निधारित वो देशों को पूरा कर सके आईवे का जो ये विवड़ होता है वो प्रसाशनिक दिश्टी से एक वर्ष के लिए होता है जिसे हम वित्ती वर्ष के नाम से जानते हैं और ये वित्ती वर्ष एक अप्रैल से सुरू होकर अगले 31 मार्च के लिए होता है आईवे के इस विवडर पत्रों को हम बजट के नाम से संबोधित करते हैं इसके साथी साथ मैंने आप लोग को विती प्रबंधन के अंतरगत स्कूल ग्रांड और टीलम ग्रांड के बारे में विस्तारपूर्वत चर्चा की थी आज उसी के क्रम में आज मैं आप सभी लोगों को रास्टी इस्तर पर सिक्षा के छेतर में कार करने वाली संस्थाएं जिसमें पहली संस्था है NCERT जिसे कि हम इंग्लिश में National Council of Educational Research Training के नाम से जानते हैं रास्टी सैक्षिक अनुसंधान एवं प्रसिक्षर परिशत के नाम से जानते हैं के बारे में हम पढ़ेंगे आप काफी लोग मेरे साथ जुड़ गए हैं और कमेंट बाक्स में सभी का नाम मेधा सेंग, सभी के नाम पवन कुमार, सभी के नाम आयूशी अवस्ती इन सभी लोगों के नाम शो होने स्टार्ट हो गया है, आप सभी लोगों का मेरी क्लास में स्वागत हैं आज मैं आप लोग को सबसे पहले NCRT के बारे में बताऊंगी NCRT की अस्थापना भारत सरकार द्वारा विद्यालेई सिक्षा से जुड़े हुए मामलों पर केंदी सरकार और प्रांती सरकारों को सलाह देने के उद्देश से की गई यह परिश्ड जो है भारत में विद्यालेई सिक्षा संबंधी नीतियों पर कारिल करता है NCRT की अस्थापना सिक्षा मंत्राले जिसे हम वर्तमान में MHRD यानि की Ministry of Human Resource Development मानो संसाधन विकास मंत्राले के नाम से जानते हैं और यह नाम का परिवर्तन हुआ 1985 में सिक्षा मंत्राले का नाम बदल कर Ministry of Human Resource Development कर दिया गया के ड्वारा 27 जुलाई 1961 में किया गया यानि कि NCRT की अस्थापना 27 जुलाई 1961 को की गई परन्तु NCRT ने जो अपना अपचारी क्रूप से जो अपना कार्य है वो एक सितमबर 1961 से प्रारम्भ किया NCRT की अस्थापना से पहले देश में सिक्षा के छेतर में कई सारी संस्थाएं काम कर रही थी और 1961 में सिक्षा मन्त्राले दोरा इस सभी संस्थाओं को एक साथ मर्ज करके एक साथ मिलाकर एक नई संस्था की स्थापना की गई जिसे हम NCRT यानि की रास्ती सैक्षिक अनसंधान एवं प्रसिक्षर परिशत के नाम से जानते हैं के अस्थापना की गई NCRT का जो प्रमुक कारे है वो सिक्षा मन्त्राले और समाच कल्यार मन्त्राले को सिक्षा के छेत्र में विद्याले सिक्षा के छेत्र में सलाह देना और नीती निधारण करने में फॉलसी मेकिंग करने में सहायता प्रदान करना है वर्तमान में Dr. Rishi के सेनापती वर्तमान में Dr. Rishi के सेनापती NCRT के डारेक्टर है जो कि इस पदपर जो कि इस पदपर 25,000 से कागय है Dr. Rishi के सेना पती अब सभी लोग प्लाइक बोर्ड पे देख सकते हैं मैंने उनका नाम लिख दिया है NCRT के जो वर्दमान में डारेक्टर है वो डॉक्टर रिशी के सेना पती है और यह इस पत पर 2015 से कार्वेर है NCRT में कई अनसेक्षिरिक सर्थाएबी है जो NCRT कार्यों में सहयोग प्रदान करती है जिसमें पहला है रास्टी सिक्षा संस्थान नई दिल्ली केन्वी सिक्षा प्रोध्योगिती संस्थान नई दिल्ली छेत्वी सिक्षा संस्थान अजमेर छेत्वी सिक्षा संस्थान भोपाल छेत्री सिक्षा संस्थान भुनेश्वर, छेत्री सिक्षा संस्थान मैसूर और उत्तरपूर्वी छेत्री सिक्षा संस्थान श्रीलोंग प्रमुख है यानि कि मैंने आप लोगो NCRT की साथ सहयोगी संस्थाओं के बारे में बताया इन सभी संस्थाओं में जो सबसे प्रमुख है वो है Department of Women Studies जो की महिला सिक्षा के छेतर में विशेश रूप से NCRT के साथ मिलकर कारिकरती है और साथी साथ नीटीगर्द बदलाओ और सलाह का आदान प्रदान इसके द्वारा किया जाता है इसके अलावा बहुत सारी गैर सरकारी संगठन बहुत सारे NGO's भी NCRT के साथ मिलकर सिक्षा के छेतर में गुर्वत्ता पूर्व सुधार लाने के लिए कारिकर रहे हैं NCRT के द्वारा प्राइमिरी सिक्षा यानि की प्रात्रमिक और अनौप्टारिक सिक्षा के छेतर में इन्फॉर्मल एजुकेशन के छेतर में यूनी सेफ के समात मिलकर जो की एक अंतरास्टी अंजियो है एक गैर सरकारी संगठन है उसके साथ मिलकर बहुत सारी परियोजन का बहुत सारे प्रोजेक्ट का संचालन किया जा रहा है NCRT क्लास 1 से लेकर क्लास 12 तरके बचों का करिकुलम डेवलप्मेंट पाठिक्रम का विकास और साथी पाठिकुस्तकों के प्रकाशन का कार्य भी इसके द्वारा किया जाता है NCRT के द्वारा प्रतिवर्स जवाहर लाल नहरू राष्टी विज्ञान प्रदर्शनी का भी आयोजन किया जाता है और साथी NCRT साइस किट का भी निर्मार करती है तयार करती है 1971 से NCRT द्वारा राष्टी विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन किया जा रहा है और इस प्रदर्शनी का में उद्देश ही होता है बच्चों को उनकी जिग्यासा और रशनात्मक्ता के लिए एक मन्च उपलब्द कराना जिससे कि अपने बच्चे अपनी जिग्यासा को अपनी ग्यान पिपाशू को सांध कर सके साथी बच्चे अपने आसपास के हो रहे क्रिया कलापों में विज्ञान की उपस्थिती का अनुभव कर सके और उन्हें यह भी ग्यात कराना की किस प्रकार भौतिक और समाजिक परियावरण से हम अधिकम प्रक्रिया को जोड़कर ज्यान प्राप्त कर सकते हैं और अनेक समस समाधान धून सकते हैं इसके साथी साथ बच्चों में राष्ट के भविश्य के प्रती दूरदर्शी बनाना और उन्हें समवेदन सील और जिम्मेदार नागरिक के रूप में एक responsible citizen के रूप में विक्सित करना NCRT का प्रमुक कारे हैं इसके अलावा NCRT के द्वारा सेवा काली और सेवा पूरू यानि की प्री सर्विस और इन सर्विस दोनों प्रकार के सिक्षकों के लिए सिक्षर प्रसिक्षर का इक्रमों का निर्मार एवं उसका क्रियान वेन किया जाता है टीचर्स में एक बहतर छमता विकास के लिए एक बहतर कैपिसिटी विल्डप के साथी साथ अनुसंधान सामागरी का विकास कारे भी किया जाता है और स्कूलों में नवाचार एवं सोथ को बढ़ावा देने के लिए यह NCRT मुख्य रूप से अपना योगदान कर जाती है यहां मैंने एक शब्द यूज किया नवाचार नवाचार यानि सिक्षक अपने बच्चों के अधिगम को उन्नत करने के उद्देश से अपनी पीचिंग में नए-नए मैथेड्स को नए-नए टेकनीक्स को अपने नए-ने सामागरीयों का इस्तमाल करता है जिससे क बच्चों की सीखने सिखाने की प्रक्रिया है उसको आसान बनाया जा सके उसी को हम नवाचार के नाम से जानते हैं नवाचार क्या है नए-ने सिक्षड में अपनी टीचिंग में नए-ने मैथेड्स का नए-ने टेकनीक्स का नए-ने सामागरीयों का इस्तमाल करना जिससे की सीखने सिखाने की प्रक्रिया को आसान सुगम बनाया जा सके उसे हम नवाचार कहते हैं यानि NCRT के द्वारा स्कूली सिख्षा में नवाचार एवं सोत को बढ़ावा देने के लिए विशेश रूप से कारिक किया जा रहा है सबसे पहले नए वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि जब भी मैं नया वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए विभिन प्रकार के ट्रेनिंग प्रोग्राम्स का आयोजन भी NCRT के द्वारा किया जाता है साथ ही NCF 2005 यानि कि National Curriculum Framework 2005 और NCF for Teachers Education 2009 के आलोग में ऐसी सामागरियों को विक्सित करना जिससे कि अध्यापन को अधिगम को अध्यापक के प्रसिक्षर को में नई नई पधितियों को उजागर किया जा सके इस शेत्र में भी NCRT प्रमक रूप से अपना योगदान दे रही है इन सभी कारियों के अत्रिक्त NCRT के द्वारा कुछ और भी कारे किये जाते हैं जो इस प्रकार है सबसे पहले है उसकूल सिक्षा में गुडवत्ता पूर्ण सुधार के लिए सैक्षिक और तक्नीकी सहायता प्रजान करना जो भी स्कूल सिक्षा है उसमें जो हम एक क्वालिटेटिव चेंज कैसे लाएंगे उसके लिए टेक्निकल और एजुकेशनल सपोर्ट प्रजान करना सिक्षा के प्रतेख छेत्र में चाहे वो प्राइमली लेबल हो मिडल लेबल हो या हायर लेबल हो उन सभी इस तरों पर तोध कारियों को प्रुट्साहित करना तोध कारियों को बढ़ावा देना और साथ ही उच्छ सिक्षा के छेत्र में प्रसिक्षर को बढ़ावा देना NCRT का प्रमुख कारे है साथ ही उसकूलों की सिक्षर प्रद्धिती में लाए गए बतलाओं को, लाए गए विकास को लागू करना और राजियों को और जो भी गैसरकारी और जो भी अन्नसेक्षिक संस्था है उन्हें अपनी सिक्षा में कैसे बहतर किया जाए अपनी टीचिंग को कैसे बहतर किया जाए इस संदर्व में समय समय पर सला देना NCRT का प्रमुख कारे है यदि हम संशेप में कहें कि भारत में सिक्षा से जुड़े हर एक मामले में NCRT अपनी उपस्तिती दर्ज कराता है तो यह कहना गलत नहीं होगा किस प्रकार हमने NCRT के प्रमुख कारियों के बारे में प्रमुख उद्देशों के बारे में विस्तारपूर्वक जाना आगे हम जानेंगे NCRT के प्रमुख नई NCRT के बारे में जाना आगे हम निउपा के बारे में यानि कि National University of Educational Planning and Administration जिसे हम हिंदी में रास्टी सैक्षी की ओजना एवंग प्रसाशन विश्व विद्याले के नाम से जानती है के बारे में हम साथ मुख पढ़ेंगे पकपुल फर्म क्या होता है National and for National University for Educational Planning and Administration जिउपा जो है सैक्षीक योजना और प्रसाशन के छेत्रों में केंद्री या मानो संसादन विकास मंत्रालेद्वारा स्थापित भारत की ही नहीं बलकि दक्षड एशिया की प्रमुक संगठन है जो की सैक्षिक योजना एवं प्रसाशन या प्रबंधन के छेत्रों में छमता विकास और सोध कार्यों में सगलंग रहती है न्यूपा जो है मेल रूप से सैक्षिक योजना और प्रसाशन के छेत्रों में विसेश रूप से कार्य करती है और साथी न्यूपा की अस्थापना जो है 1962 में एजुकेशनल प्लानर्स यानि की जो सैक्षिक योजनाकार है एजुकेशनल एड्मिनिस्ट्रेटर, एजुकेशनल सुपरवाईजर्स को प्रसिक्षर देने के उद्देश से एशिया छेत्र में यूनेस्को के केंदर के जो भी सैक्षिक सुपरवाईजर है उनको प्रसिक्षर देने के उद्देश से एशिया छेत्रों में यूनेस्को के केंदर के रूप में इसकी अस्थापना की गई और 1965 में इसे एशिया सैक्षिक योजना एवंग प्रशासन संस्था बना दिया गया इसके चार वर्सों ब भारत सरकार ने इसका न्यूपा का अधिग्रहण कर लिया न्यूपा की बढ़ती हुई भूमिकाओं उसके बढ़ते हुए क्रिया कलापों विशेश कर चमता विकास सोध और सरकार को दी जा रही वैवसाइक समर्थनकारी सेवाव को देखते हुए भारत सरकार ने इसका नाम चेंज कर दिया गया तैक्षी की योजना और प्रसाशन की छेत्र में इसके बढ़ते वे कालियों को देखते वे भारत सरकार ने अगस्त दो हजार चे में इसे एक मानत विश्व विद्याले का दर्जा प्रदान किया जिससे कि यह स्वैम उपाधियों को प्रदान कर सके यह भारत सरकार द्वारा पूरता वित्पोशित संस्थान है यानि कि भारत सरकार जो भी इसका खर्च होता है वो भारत सरकार द्वारा वहन किया जाता है इस प्रक करती है भारत में सिक्षा संबंधी सूचनाओं के आदान प्रदान के लिए भारत सरकार द्वारा नीपा की अस्थापना की गई और नीपा के द्वारा EMIS यानि पहले तो MIS जिसे हम कहते हैं MIS के नाम से जानते हैं Management Information System के नाम से जानते हैं अस्थापना की गई Management Information System और इस Management Information System के अंजरगर दो नातन नाम करते हैं जिसे अब EMIS यानि की Educational Management Information System और PMIS Project Management Information System के नाम से जानते हैं की अस्थापना की गई गई PMIS जो है सिक्षा के संदब में भौतिक सूचनाओं का जानकारी प्रदान किया जाता है PMIS दोरा भौतिक सूचनाएं का जो भी है भौति सिक्षा संबंधी भौति सूचनाओं की जानकारी दी जाती है जबकि EMIS दोरा सिक्षा के संदर्व में भौतिता प्रौन जानकारी और आकड़ो संबंधी जानकारी EMIS के दोरा प्रदान की जाती है वर्तमान में SSR के दोरा यानि की समग्र सिक्षा अभियान दोरा MIS का संचालन किया जा रहा है ध्यान रहे MIS की अस्थापना जो है यूपा दोरा की गई किन्तु इस वर्तमान में इसका जो संचालन है वो SSR के दोरा समग्र सिक्षा अभियान के दोरा किया जा रहा है आगे हम बात करेंगे EMIS के प्रमुख कारें के बाले में EMIS का प्रमुख कारें क्या है यह मायास का जो प्रमुख कारें को है जाले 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 जाजी सरकार सब्सक्राइब को पहुंचाना इम इस द्वारा विद्याले इस्तर पर जो सबसे निम्न इस्तर है सुष्णाओं का सिक्षा संबंदी सुष्णाओं को विद्याले से एकच्रित करकर जिला इस्तर तक पहुंचाना कोई भी नोडल अधिकारी सुष्णाओं को विद्याले से प्राप्त करकर जिला तक पहुंचाएगा चले से फिर राजसरकार तक पहुचाया जाता है और इन प्राप्त सूचनाओं के आधार पर नभी योजनाग बनाई जाती है और या फिर जो पुरानी योजनाई चल रही है उनका परिक्षर, उनकी टेस्टिंग की जाती है कि जो योजना चलाए गई उससे हमारी क्या उपल इन्ही सूचनाओं के आधार पर जो नवीन भरतियां होती है साधी शिक्षकों के वेतन का निधारण वित्याले में भवन में क्या फनीचर उप्लबत कराने है इन सभी समाग्रियों पर राजसरकार द्वारा और फिर किंद सरकार द्वारा विचार विमर्स किया जाता है इसके अलावा EMIS का जो और भी प्रमुपुद्देश हो है विद्याले संबंदी सूचनाओं को एकत्रित करना विद्याले संबंदी सूचनाओं और डेटा को एकत्रित करना डेटा के अधार पर योजनाओं का परिक्षर करना विद्याले में जो बच्चे का नामंकन हुआ है जो इन्रोल्मेंट हुआ है उसको सुनिश्चित करना और साथी विद्याले में गुडवत्ता पूर्ण संबंदी सूचनाओं को एकत्रित करना EMIS का प्रमुक उद्देश है विद्याले में जो नामंकन सुनिश्चित करने के अंतरगत जो भी बच्चे विद्याले में इन्रोल्ड हुए है जो भी प्रवेश लिए है वो विद्याले में है या वर्तमान में है की नहीं अगर ड्रॉप आउट हो गए है तो उसका क्या रीजन है उसका पता करना और उसमें सुधार करने का प्रयास करना EMIS जो है सुचना को एकटर करके राजसरकार तक पहुचाती है और राजसरकार से ये केंड़ सरकार तक पहुचाता तक इस पर कारे किया जाता है एक मैंने इसमें पॉइंट बताया था कि विद्याले की गुरुवत्ता पूर्ण संबंदी सुचना है वर्तमान में विद्याले में भवन है सिक्षक है छात्र है सभी कुछ है तो भी अभिवावक अपने बच्चों की सिक्षा से संकुस्ट नहीं है तो ऐसा क्या कारण है इस कारणों को पता लगाना भी EMIS का प्रमुक उद्देश है और इन कारणों को पता लगाकर राज्यसरकार और फिर केंद्र सरकार तक पहुचाना और इस संदर में केंद्र सरकार द्वारा विभिन प्रकार की योजनाउं को चलाकर इस छेत्र में कार करना कि किस तरह हम बच्चों के अधिकम को लर्निंग को बहतर कर सकते हैं इस प्रकार हमने जाना कि EMIS जो है सिक्षा की सूचनाओं को वह प्रारम भी किस तर है जिसके द्वारा समस्त सूचनाओं राज विद्जाले से लेकर राज सरकार और राज सरकार से लेकर केल्ड सरकार तक पहुचाई जाती है निउपा का ये प्रमुकार मैंने आप सभी लोगों को बताया कि ये निउपा सिक्षा के छेट में ये सभी कारों का संचालन किया जाता है अब हम आगे बात करेंगे आज के assignment पर कि आज का assignment आप लोगों को क्या करना है आज के assignment में आप सभी लोग N.C.E.R.T. यानि की राश्टीय सैक्षिक अनुसंधान एवंग प्रसिक्षर परीशत और निउपा राश्टी सैक्षिक योजना एवंग प्रसाशन विश्विर्द्याले के बारे में उसके कारियों के बारे में E.M.I.S. के बारे में एक लेक तयार करके अपने डाइट्स पर अपनी स्टिक्षर संस्थाओं में समिट कर दीजेगा इसी के साथ मैं आज इस क्लास को एंड करती हूँ Thank you so much सबसे पहले नए वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे की जब भी मैं नया वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए